नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हम चर्चा कर रहे थे सूर्य के विभिन्न राशियों में होने वाले फलों की, कि सूर्य सभी राशियों में कैसे अपने प्रभाव देते हैं और उस चर्चा में मैंने अब तक आपको सूर्य के मेष राशि से लेकर कन्या राशि तक के फलों को बता दिया था। और आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आगे की राशियों की। तो शुरुआत करते हैं कि जब सूर्य तुला राशि में होते हैं तो कैसे अपने फल प्रदान करते हैं। देखिए, सूर्य के लिए तुला नीच की राशि है। तुला राशि के स्वामी होते हैं शुक्र, जो कि सूर्य के शत्रु हैं। इस तरह सूर्य अपनी नीच राशि तुला में शुभता को खो देते हैं, निर्बल हो जाते हैं। और जब आत्मकारक सूर्य निर्बल हो जाते हैं, बलहीन हो जाते हैं तो वह तुला राशि की विशेषताओं के अधीन होकर अपने कारकत्व के फलों में भारी कमी कर देते हैं। और तब जातक को सूर्य के फल पूर्णतया प्राप्त नहीं हो पाते। परिणाम स्वरूप व्यक्ति नैतिकता को छोड़ देता है, उसमें आत्म बल नहीं रहता, वह अन्यायी, अनैतिक, मद्यपान करने वाला, पर स्त्रियों से संबंध बनाने वाला, राजकृपा से वंचित, धन और अच्छे स्वास्थ्य से वंचित हो जाता है। ऐसा व्यक्ति सांसारिक बातों में उलझा रहता है, कुटुंब सुख उसे नहीं मिल पाता, पिता का सुख, उनका सानिध्य नहीं मिलता या पिता से विरोध रहता है। जातक झगड़ालू प्रकृति का, पित्त रोगी, नेत्र व हड्डी के विकार से त्रस्त पेट रोगी हो सकता है। वह दूसरों के अधीन काम करने वाला, परतंत्र, ऊर्जाहीन, तेज विहीन रोगी जैसा नजर आता है। हालाँकि मित्रों, शुभ अशुभ प्रभाव अन्य बातों पर भी निर्भर करते हैं। सूर्य इस राशि में व्यक्ति को कामुक भी बनाता है, दाम्पत्य जीवन को खराब करता है। इस राशि में 10 डिग्री तक सूर्य परम नीच अवस्था में होते हैं। व्यक्ति की शारीरिक ऊर्जा और इच्छा शक्ति कम हो जाती है, आत्मविश्वास कम हो जाता है, व्यक्ति दूसरों पर आश्रित हो जाता है। सूर्य का अगर नीच भंग हो जाए तो फिर नकारात्मक प्रभावों में कमी आ जाती है। तुला का सूर्य व्यक्ति को दूसरों से ईर्ष्या करवाता है, वह दूसरों को दोष देने लगता है और स्वयं के दोषों को नहीं देखता। फिर व्यक्ति थोड़ा बहुत क्रिएटिव अवश्य होता है, ऐसा मैंने देखा है। इसके बावजूद भी, इतने नकारात्मक परिणामों के बावजूद भी तुला का सूर्य व्यक्ति को क्रिएटिव भी बनाता है। मित्रों, अब बात सूर्य के वृश्चिक राशि के फलों की। वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल सूर्य के मित्र हैं। वृश्चिक जल तत्व की स्थिर राशि है। मेष भी मंगल की राशि है, लेकिन वह अग्नि तत्व की राशि है जो सूर्य के अनुकूल है। लेकिन मंगल की इस राशि में, यानी वृश्चिक राशि में, जो कि जलीय राशि है, यहाँ सूर्य को अनुकूलता प्राप्त नहीं होगी। इसलिए इस राशि में सूर्य के उत्तम गुण प्राप्त नहीं हो पाएँगे। वैसे भी सूर्य यहाँ अपनी नीच राशि तुला के निकट होंगे। फिर भी जातक साहसी, चिकित्सक, गुप्त विद्याओं का प्रेमी, ज्योतिष, दर्शन, रिसर्च में रुचि रखने वाला, अग्नि, विष, शस्त्र यानी हथियार आदि से भय रखने वाला, नेत्र रोगी और अस्थिर विकार, असी विकार की संभावना वाला होता है। जातक लड़ाई झगड़ों में रुचि लेने वाला, कंजूस, क्रोधी माता पिता का विरोधी, धार्मिक मार्ग में अरुचि रखने वाला, मिथ्यावादी, प्रगति करने में असमर्थ, चिड़चिड़ा, अशिष्ट, क्रूर, हठी या जिद्दी, सिद्धांत रहित हो जाएगा। मंगल की स्थिति यदि अच्छी हुई तो फिर ये नेगेटिविटी में बहुत कमी आएगी। वृश्चिक राशि का सूर्य व्यक्ति को गूढ़ विद्याओं में, अध्यात्म में बहुत रुचि देता है। जातक को माया जगत में रुचि कम और परा जगत में रुचि अधिक होती है। उसमें विरक्ति का भाव होता है, परंतु व्यक्ति अतिशय जिद्दी होता है, इसलिए वह अपना नुकसान भी करा बैठता है, क्योंकि वह समय के अनुसार अपने को ढाल नहीं पाता, अपने को चेंज नहीं कर पाता। अपनी ही धुन में जीवन जीता है, आर्थिक दिक्कतों का सामना करता है। प्राय इन लोगों की मैरिड लाइफ अच्छी नहीं होती। मित्रों, मैंने ऐसा भी देखा है कि व्यक्ति की पर्सनैलिटी नकारात्मक रूप से शेप लेती है, यानी व्यक्ति अपने अतः ज्ञान का कोई लाभ नहीं उठा पाता और गलत दिशा में चल देता है। फिर व्यक्ति में अनेकों अनेक दुर्गुण भी आ जाते हैं। फिर भी मैंने ये ऐसा भी देखा है कि वृश्चिक राशि के सूर्य में इंट्यूशन पावर बहुत अच्छी होती है व्यक्ति में, उसे दैवीय कृपा प्राप्त हो सकती है। तो मित्रों, आज तो मैं अपने वीडियो को यही अंत करूँगा। शेष राशियों का फल मैं कल के वीडियो में बताऊँगा। तब तक आप सभी को जय सिया राम, नमस्कार।